हेलो Money9 में आपका स्वागत है। आज है दिन मंगलवार का और ट्यूसडे को मैं हूं आपके साथ रहती हूं, मैं हूं प्रियंका और आज हम फोकस करने वाले हैं इंश्योरेंस पर। इसी तरह मैं आपके साथ जुड़ती हूं थर्सडे को जब हम personal finance पर बात करते हैं। देखिए, सब कुछ है तो personal finance का हिस्सा, लेकिन बीमा को लेकर के हम चाहते हैं अवेयरनेस बढ़े और लोग समझे। और इस बार बजट में जो कदम उठाए गए हैं बीमा को लेकर के, उसमें अब आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आने वाला है, इसी को आज हम डिकोड करने वाले हैं। लेकिन आप अगर लाइव अपने सवाल भेजना चाहते हैं तो सबसे पहले तरीका समझ लीजिए कि आप हमें कैसे लाइव सवाल भेज सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप लाइव ब्रॉडकास्ट से जुड़े हैं तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में नीचे जाके सवाल भेज सकते हैं। जैसे अभी अभी अभिषेक त्रिपाठी ने मुझे अपना सवाल भेजा है। नमस्ते अभिषेक, शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन अगर आप हमें तुरंत यहाँ पर नहीं तो आप व्हाट्सएप के जरिए भेजिए सवाल। व्हाट्सएप का नंबर नाइन थ्री ट्रिपल वन आपके सामने अभी आया हुआ था और इसके बाद आप हमें भेज सकते हैं अपने सवाल जो है Twitter के ज़रिए, Facebook के ज़रिए। बस सवाल आपको कैसे देना है ये मैं आपको बता दूं। नंबर एक बार रिपीट करती हूँ, nine three triple one two one eight seven four पर आपको सवाल भेजना है और अपना सवाल जो है पूरी डिटेल के साथ ज़रूर दीजिएगा। यानी आप जितनी क्लैरिटी से अपना सवाल हम तक पहुंचाएंगे ना, हमारे एक्सपर्ट उतने ही क्लैरिटी से आपको जवाब भी देंगे। तो आज हेलो Money9 के इस इंश्योरेंस स्पेशल शो में मेरे साथ जुड़ रहे हैं Naveen Raj Shovpern. Welcome to the show Naveen.
Thank you.
इंश्योरेंस एक्सपर्ट हैं और इंश्योरेंस इंडस्ट्री से इनका लंबा नाता रहा है और बिलीव मी, हम भी जब इंश्योरेंस के लिए आपके लिए स्टोरीज लेकर आते हैं ना, तो क्लैरिटी के लिए हम नवीन जी को ही फोन लगाते हैं। नवीन जी, बहुत अच्छा लगा कि आपने स्टूडियो में वक्त निकाला हमारे साथ आने के लिए और लाइव अब सवाल जो है आने शुरू हो चुके हैं। मैं ये लाइव सवाल रखूंगी, लेकिन उससे पहले नॉन ULIP पर इस बजट ने झटका दे दिया है।
हाँ जी,
ये नॉन ULIP पर ही क्यों और क्या होते हैं ये नॉन ULIP प्लान, और क्यों कि पांच लाख से अगर आप ज्यादा प्रीमियम साल में अदा करेंगे तो मैच्योरिटी पर अब टैक्स है, वो टेन टेन डी जो थी इनकम टैक्स की, उसकी कोई छूट नहीं है।
सो uh, बिल्कुल सही बोला। नॉन ULIP, अगर नॉन ULIP की बात कर रहे हैं तो जैसे uh, एक फरवरी 2021 में निर्मला सीतारमन जी ने ULIP पे एक झटका दिया था जिसमें ढाई लाख की लिमिट थी। Non ULIP which is not linked, non linked insurance plans, जिसे हम ट्रेडिशनल भाषा में traditional plans, endowment policies, money back policies बोलते हैं, वो नॉन ULIP पॉलिसीज़ होती हैं। उसमें आ, सरकार ने एक अप्रैल 2023 से पाँच लाख या उससे ज़्यादा एक या कई पॉलिसीज़ होने के बाद अगर सालाना प्रीमियम होता है तो उसमें टेन टेन डी मतलब मैच्योरिटी का अमाउंट टैक्सेबल होगा।
ओके, अब तक ये टैक्स फ्री था।
अब तक ये टैक्स फ्री था because insurance income tax act nineteen टेन टेन डी उसमें लगता था। अगर टेन टेन डी की भी कुछ शर्तें थी, बट उस शर्तों के बावजूद भी अब वो टैक्सेबल इन नेचर होगा।
क्यों क्यों लगाया है टैक्स? ये सवाल जिसके भी जेब से पैसा जाता है वो यही पूछता है। पर हाँ, मेरे पास इतने मोटे <laughs> प्रीमियम वाला बीमा नहीं है, लेकिन क्यों लगाया, इसके पीछे क्या रैशनल है?
तो एक आपने बहुत अच्छा पॉइंट बोला, मेरे पास भी इतने मोटे बीमे वाला प्रीमियम नहीं है, मैं इसको लूँगा, बट उससे पहले आपको ये इसका रीज़न बताता हूँ। हिंदुस्तान में 1999 के बाद प्राइवेटाइजेशन हुआ इंश्योरेंस का, उसके बाद आईआरडी का गठन होने के बाद, और अभी भी penetration as per the population तो बहुत कम है।
हम्म बहुत कम है।
तो हिंदुस्तान आज की तारीख में ऑलमोस्ट नंबर वन पे पहुंच गया पॉपुलेशन में, but penetration in life insurance is very low.
Okay.
उसके चलते आ, कहीं ना कहीं टॉप लाइन की अगर हम बात करें बिजनेस की, तो सभी प्राइवेट इंश्योरेंस प्लेयर्स का टॉप ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव लाइन में ध्यान रहता है, जिसमें हाई प्रीमियम्स आते हैं पाँच लाख या उससे ज़्यादा।
okay
इसीलिए वो अपने प्रायोरिटी सर्कल और प्रीमियर सर्विसेज को भी प्रमोट करते हैं। कहीं ना कहीं आईआरडीए ने सोचा कि उनको वहाँ से ध्यान हटा के इधर की तरफ लाया जाए, जिसमें वो पेनिट्रेशन बढ़ा सकें, रूरल एरिया तक पहुंच सकें, छोटे बीमा बीमा देने वालों को ज़्यादा कवर सकें कवर कर सकें। तो एक ये उसमें कदम है।
ओके, सो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन बढ़ाने के मकसद से ये कदम उठाया गया है। अब इसके बाद हमने कंपनियों का शार्प रिएक्शन भी देखा। उन स्टॉक बाजार में उस दिन यहाँ गिरावट रही है, उसके बाद कंपनियों के जितने सीईओज हैं उन्होंने जो अपना रिएक्शन दिया उसमें उन्होंने कहा है कि उनकी जो टॉप लाइन है, यानी उनकी जो कमाई का एक हिस्सा है, उसमें 10 से 15% का हिट उसमें आएगा। लेकिन केवल जो 5 लाख से ज्यादा के प्रीमियम अगर आप पे कर रहे हैं, और ये भी ध्यान रखें कि ये नियम जो है रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं लागू हो रहा है, यानी पहली पीछे की तारीख से नहीं होकर 1 अप्रैल 2023 से ये लागू होने वाला है।
नहीं,
चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब हम सवालों की तरफ रुख करते हैं।
बिल्कुल सही।
आ, सबसे पहले क्या हमारे पास कोई कॉलर अभी आए हैं? मुझे अभी तक पता नहीं चला है। अभिषेक त्रिपाठी का सवाल जो लाइव आया हुआ है, अभिषेक जी सबसे पहले जुड़े थे, तो अभिषेक जी के सवाल से शुरुआत करते हैं। अच्छा, हमारा फोकस तो है कि ये नॉन ULIP प्लान्स, लेकिन आप बीमा से जुड़े अपने कोई भी सवाल हमें भेज सकते हैं, जैसे कि अभिषेक ने हमें भेजा है। नमस्ते अभिषेक, शुक्रिया जुड़ने के लिए। अभिषेक पूछ रहे थे कि टर्म इंश्योरेंस से रिलेटेड है इनका सवाल। अगर पॉलिसी लेते टाइम वो अल्कोहल कंजम्पशन करते थे, लेकिन पिछले 2 साल से उन्होंने अल्कोहल कंज्यूम नहीं किया है, तो क्या अब प्रीमियम में कुछ फ़र्क पड़ेगा क्या? ऑलरेडी ये खरीद चुके हैं, पर खरीदने के टाइम में सिचुएशन अलग थी, अब अलग है, तो अभिषेक के प्रीमियम में कुछ फ़र्क आ सकता है क्या?
तो अभिषेक जी, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जब भी हम टर्म प्लान लेते हैं उसमें दो तरह की कैटेगरीज होती हैं, एक होती है स्मोकर और एक होती है नॉन स्मोकर। तो अल्कोहल को as according to मेडिकल अंडरराइटिंग नहीं देखा जाता है प्रीमियम कम या ज़्यादा करने के लिए। तो जब आपने पहले इंश्योरेंस ली थी और उस टाइम आप अल्कोहल कंज्यूम करते थे और आज की तारीख में आपने दो साल से छोड़ दिया है तो उसमें इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट हाँ, एक जागरूक इंश्योरेंस इंश्योरेंस धारक होने के कारण आप अपनी टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी जिस कंपनी से लिया आप उसको इंटीमेट कर सकते हैं कि मेरी लाइफ में ये चेंजेस हुए हैं, तो कहीं ना कहीं ये भगवान ना करे कभी ज़रूरत पड़े तो ये आपको मदद करेगा।
ओके, चलिए, तो प्रीमियम में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है अभिषेक, लेकिन ये अच्छी बात है, आपने ये अगर कदम उठाया अपनी लाइफ में तो इसकी हम सराहना करते हैं और बहुत अच्छी बात है। कार्तिक मल्होत्रा, आप चंडीगढ़ से जुड़ रहे हैं अपने सवाल के साथ। हेलो कार्तिक, कैसे हैं आप? आ रही है मेरी आवाज़? तो पूछिए अपना सवाल।
जी मैम नमस्ते, थैंक यू. कैसी हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
मैम मैं भी अच्छा हूँ। जी मैं आपसे सवाल करना चाहता था, आपकी इजाज़त हो तो पूछूं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, पूछिए।
जी जी मैम। मैम पहले ULIP में ढाई लाख रुपए से ऊपर के निवेश पर टैक्स और अब बजट में गैर ULIP बीमा पॉलिसी के पाँच लाख के ऊपर के प्रीमियम की मैच्योरिटी पे टैक्स, मतलब टैक्स ही टैक्स। तो इसके बीच ये जानना चाहता हूँ कि सरकार की मंशा क्या है, मतलब कितना टैक्स भरे हम?
हाँ हाँ। <laughs> बिल्कुल, टैक्स पेयर के दिल से यही आवाज़ आती है। लेकिन Kartik, thank you for your question. पर हमें इस क्वेश्चन को समझना चाहिए कि सरकार किसे, मुझे लगता है, टारगेट कर रही है, राइट? मैं ठीक कह रही हूँ ना नवीन जी?
हाँ जी, बिल्कुल सही सम प्रियंका जी।
पहले तो देखिए ULIP पे लगा, अब नॉन ULIP पे लगा। अगर कार्तिक को आप जवाब देना चाहें तो क्या कहना चाहेंगे? एक हिस्सा तो आपने कहा इंश्योरेंस पेनिट्रेशन बढ़ाने के लिए, और दूसरा हिस्सा?
दूसरा हिस्सा मैं बोलना चाहूँगा कि ये हमें समझना ज़रूरी है कार्तिक कि इंश्योरेंस की मैच्योरिटी पे ही हमें टैक्स लगा है। अगर वो पाँच लाख या उससे ज़्यादा एक पॉलिसी या उससे ज़्यादा का प्रीमियम हम सालाना देते हैं तो भगवान ना करे कुछ हो जाता है तो इंश्योरेंस में एक दूसरा फैक्टर था जिसे हम लाइफ इंश्योरेंस कवर बोलते थे। तो अगर किसी का लाइफ इंश्योरेंस का डेथ क्लेम आता है उस पर कोई टैक्स नहीं है, वो अभी भी टैक्स फ्री है, चाहे वो टर्म प्लान हो, चाहे वो ULIP हो, चाहे वो नॉन ULIP हो।
ओके, सो एक तरह से आ, मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस से सुने थे बजट के बाद, उसमें एफएम ने ये भी कहा, निर्मला सीतारमण जी ने, कि भाई देखिए जो लोग इतना मोटा प्रीमियम दे सकते हैं उन्हें मैच्योरिटी पर टैक्स देने में आपत्ति नहीं होनी चाहिए। और आप इतना पहले तो सबसे पहले ना इस स्टेप को हम अगर क्रिटिसाइज करें तो उससे पहले देख लीजिए कि क्या आप वाकई में इतना मोटा प्रीमियम कहीं दे रहे हैं। लेकिन नवीन, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये इंडोमेंट और मनी बैक यही होंगे ना वो ट्रेडिशनल प्लान्स?
हाँ जी, बिल्कुल सही। तो एंडोमेंट और मनी बैक यही दो ट्रेडिशनल प्लान्स कहलाते हैं। इसमें ट्रेडिशनल में एक टर्म प्लान भी आता है बट उसमें मैच्योरिटी नहीं होती है, और कुछ ऐसे भी टर्म प्लान में जिनमें रिटर्न ऑफ प्रीमियम आता है तो उसमें भी ये टैक्स नहीं लगेगा क्यों।
ओके,
और दूसरा इसके अलावा आ, हर एक प्लान में लाइफ इंश्योरेंस कवर है तो डेथ क्लेम में फिर कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो बिल्कुल सही बोला, जैसे निर्मला सीतारमन जी ने भी बोला कि जो पाँच लाख से ज़्यादा का नॉन ULIP प्लान में इंश्योरेंस पॉलिसीज़ लेते हैं तो उनको टैक्स देने में इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये एक डाइवर्सिफिकेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट है।
हम्म, इस इन प्लान से भी वो चाहते हैं लोगों को डिस्करेज करना, क्योंकि लोग इन इंडोमेंट और मनी बैक को ही समझ लेते हैं यही पैसे बचाने का, इन्वेस्ट करने का एक तरीका।
तो
एक कंफ्यूजन, निवेश क्या है और बीमा क्या है।
तो नहीं, मैं इसको ऐसे कन्फ्यूजन में नहीं बोलूँगा कि लोग इसको ही एक प्रोडक्ट समझ लेते हैं या असेट क्लास समझ लेते हैं जिसमें निवेश कर सकें, बट कहीं ना कहीं आपको डाइवर्सिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म
और दूसरा साथ के साथ आ, ये बताना बहुत ज़रूरी, ये अब मैंने कई बार अपने पहले इंटरव्यूज़ में भी बोला है कि पर्पस डिफाइन होना चाहिए कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हुए, चाहे वो टर्म प्लान है, चाहे ULIP है, चाहे नॉन ULIP है। तो आप किस पर्पस की वजह से ले रहे हैं। पर्पस, जैसे मैं मनी बैक की बात करूँ तो काफ़ी लोग मनी बैक इस वजह से लेते हैं कि उनके कुछ इंटरवल्स पे कुछ स्पेसिफिक खर्चे हैं, उन खर्चों को पूरा करने के लिए उनकी सेविंग भी हो जाती है, टैक्स का बेनिफिट भी मिलता है और साथ के साथ उसी टाइम में उनका समय पैसा आ जाता है।
हम्म
यही हम ULIP में या म्यूचुअल फंड में या इक्विटी मार्केट में लगाएं तो वी आर नॉट सर्टेन कि उस समय पे मेरी मार्केट की सिचुएशन क्या होगी और मुझे वो पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा।
हम्म
तो पर्पस डिफाइन होना बहुत ज़रूरी है किसी भी इंश्योरेंस पॉलिसी को लेने के लिए।
और ये पर्पस टैक्स बचाना नहीं होना चाहिए, आपको अपने फाइनेंशियल गोल्स के आधार पर तय करना चाहिए कि आपको इस प्लान में जाना है या नहीं जाना है। आलोक रंजन जी से अब हम बात करते हैं, पटना से जुड़ रहे हैं। नमस्ते आलोक जी, पूछिए अपना सवाल।
नमस्ते प्रियंका जी अ, सवाल मेरा ये है कि जो एंडोमेंट और मनी बैक प्लान होते हैं इनमें क्या अंतर होता है? इनमें से किस पॉलिसी में ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है और दोनों प्लान में कितनी दर होती है रिटर्न की?
थैंक यू अपना सवाल पूछने के लिए आलोक जी। जाहिर तौर पर अभी हम जब इतनी सारी बातें कर रहे हैं नॉन ULIP प्लान की, तो इन प्लान्स की तरफ लोगों का ध्यान भी जा रहा है। तो इंडोमेंट, मनी बैक, क्या अंतर है? आप एक बार थोड़ा सा ब्रीफली शुरुआत में भी समझा चुके हैं।
हाँ, तो मैं फिर से समझाता हूँ आलोक जी। एंडो ट्रेडिशनल प्लान्स के तहत में ही आते हैं एंडोमेंट प्लान और मनी बैक प्लान। हालांकि एंडोमेंट प्लान में भी आ, दो तरह के होते हैं, participating and non participating. Whereas money back होता है पर्पस डिफाइंड होता है कि मैंने जैसे अभी थोड़े दिन पहले किस थोड़ी देर पहले किसी एक और व्यूअर को भी जवाब दिया है कि आप पर्पस डिफाइन कीजिए। अगर मेरा कुछ फिक्स अवधि के बाद मेरा एक फिक्स्ड एक्सपेंस खड़ा हुआ है तो शायद मैं एंडोमेंट प्लान पे नहीं जाऊंगा, क्योंकि एंडोमेंट प्लान मेरे को मैच्योरिटी पे एक लमसम अमाउंट देता है। वेयर एज मनी बैक हर एक सीमित अंतराल पे मेरे को कुछ ना कुछ पैसा देता है, चाहे वो हर चार साल के बाद या पाँच साल के बाद आता है। तो मेरे कुछ ऐसे खर्चे हैं जो हर पाँच साल के बाद रिकर करते हैं, तो मैं मनी बैक पे जाऊंगा। वेयर एज जो दर है मेरे को मनी बैक में थोड़ी कम मिलती है as compare to endowment, reason behind क्योंकि मैं पैसा जल्दी निकाल रहा हूँ वहाँ से, जबकि एंडोमेंट में as according to money back थोड़ी सी दर ज़्यादा मिलेगी, बट आपको एक लमसम अमाउंट आपकी मैच्योरिटी पे मिलेगा।
हम्म
तो पर्पस डिफाइन करना लोग जी बहुत ज़रूरी है कि आपका पर्पस किस लिए, आप पैसा उसमें निवेश कर रहे हैं किसी फिक्स्ड अवधि के लिए, फिक्स एक्सपेंस के लिए, या आपको एक लमसम इकट्ठा करना है जिसमें आपका टाइम पीरियड ज़्यादा है, तो आप एंडोमेंट पे जाइए।
और उन्होंने ये भी पूछा किसमें रिटर्न ज्यादा मिलता है?
तो मैंने बताया ना कि अगर हम मनी बैक में जाते हैं तो मनी बैक में थोड़ा कम मिले हैं जो बीच बीच में से निकालते जा रहे हैं।
थोड़ा कम मिलेगा क्योंकि हम उसमें से पैसे आते हैं। ओके, आप वैसे इन दोनों को निवेश के लिए अच्छा मानते हैं, एंडोमेंट और मनी बैक जैसे प्लान्स को?
तो एज एन इंश्योरेंस एक्सपर्ट मैं ये बोलना चाहूँगा और इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट एज वेल कि इन्वेस्टमेंट जब भी हम करते हैं तो diversification of asset class is very much important. एक ही बास्केट में हम सारे अंडे नहीं रखते हैं अपनी सेफ्टी के लिए, ऐसे ही अपनी निवेश भी हम एक ही तरह के असेट क्लास में नहीं करते हैं।
ओके।
और साथ के साथ बार बार फिर मैं इंश्योरेंस के नाम पे ये बोलता हूँ, पर्पस डिफाइंड होना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा खर्चा मेरे को मनी बैक से मेरे को पूरा हो रहा है हर पाँच साल में, तो मैं शायद ULIP पे नहीं जाऊंगा या म्यूचुअल फंड में नहीं जाऊंगा। हाँ, अगर मेरे को रिटर्न ज़्यादा चाहिए और मेरे को लिक्विडिटी भी चाहिए तो उस केस में मैं एंडोमेंट में नहीं जाऊंगा।
ओके, चलिए, तो आपका पर्पस क्या है, गोल क्या है आपका, उस हिसाब से तय कीजिए। दीपक पाल पुणे से जुड़ रहे हैं मेरे साथ। हेलो दीपक जी, कैसे मदद करें, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि मेरी माँ को डायबिटीज़ और हाई बीपी की प्रॉब्लम है और मैं उनके लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेना चाहता हूँ।
हाँ हाँ
और मैं ये जानना चाहता हूँ कि प्री एग्जिस्टिंग बीमारियों के साथ बीमा खरीदते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या प्रीमियम महंगा देना पड़ता है इसके लिए?
जी दीपक, आपका सवाल रखते हैं। Naveen Raj Shovpern मेरे साथ बने हुए इंश्योरेंस एक्सपर्ट हैं। अब बहुत अहम सवाल है, बहुत सारे लोगों को अपने पेरेंट्स के लिए ख़रीदना होता है बीमा और बहुत सारे लोग हमारे देश में डायबिटीज़ और बीपी के शिकार हैं, जैसा कि दीपक की माँ के साथ हो रहा है। तो अब अगर जब ये खरीदने जाएंगे बीमा, किन बातों का ख्याल रखें? ये प्री एग्जिस्टिंग में कवर होंगी तो यानी इनके लिए कुछ कूलिंग पीरियड होगा, क्या क्या आप बताना चाहेंगे दीपक को?
बिल्कुल बिल्कुल सही प्रियंका। दीपक जी, जब भी आप लाइफ हेल्थ इंश्योरेंस लें अपनी माता जी के लिए और वो डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन की उनकी प्रॉब्लम है, तो मैंने पहले भी कई बार शेयर किया है कि disclosure of your health status is very much important. तो आप अपनी कंपनी को बताइए कि उनको ये प्रॉब्लम है, कितने साल से है, क्या दवाइयाँ ले रही हैं और क्या लाइन ऑफ ट्रीटमेंट चल रहा है उनका। ये सब डिस्क्लोज़ करेंगे तो कंपनीज़ उनको दो ऑप्शंस होते हैं, या तो कंपनी उनको मना कर देती हैं या महंगा इंश्योरेंस कवर देती हैं। और हेल्थ इंश्योरेंस में एक और तीसरा ऑप्शन भी होता है कि उनको इंश्योरेंस तो मिल जाएगा बट कुछ कूलिंग पीरियड होगा, जैसे प्रियंका जी ने बोला कि दो साल चार साल के बाद ये इस बीमारी से रिलेटेड अगर कोई क्लेम आएगा तो वो कवर होगा। बट अगर अभी तक नहीं लिया है और उनको ये बीमारियां हैं तो जल्दी से जल्दी हेल्थ इंश्योरेंस लीजिए अपनी माताजी के लिए, जिससे कि जल्दी से जल्दी उनका कूलिंग पीरियड ख़त्म हो और इंश्योरेंस कवर उनका चालू हो जाए।
हम्म, यानी जो भी प्री एग्जिस्टिंग बीमारी होती है ना, उस पर कवर देने के लिए कंपनियां थोड़ा सा वक्त लेती हैं, उसे ही कूलिंग पीरियड कहते हैं। आप किसी का बारह महीने हो सकता है, किसी का चौबीस महीने हो सकता है, यानी दो साल हो सकता है, कुछ का तीन साल भी हो सकता है। तो दीपक, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्लॉज होगा जब आप अपनी मदर के लिए ये बीमा प्लान लेते हैं। तो हेल्थ इंश्योरेंस की कूलिंग पीरियड क्या है, कब से वो प्री एग्जिस्टिंग बीमारियों से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन को कवर करेगा, इसका ख्याल रखिएगा। तो आशीष परमार ने हमसे फिर से एक बार पूछा है कि अगर मैं आशीष परमार वही जो हमें बता रहे कि एलआईसी का उन्होंने एक प्लान जो लिया हुआ है और उसे वो सरेंडर करना चाह रहे थे कि अगर मैं ये सब कुछ रोक करके ये पैसा निकाल के जो भी सरेंडर वैल्यू में कम पैसा ही मिलेगा उसे निवेश कर दूंगा तो मुझे तो रिटर्न आने वाले सालों में उस प्लान के मतलब जो उस सरेंडर में जो भी नुकसान हुआ उसकी भरपाई हो जाएगी क्योंकि उनके पास टर्म प्लान है।
हाँ, जो स्टार्टिंग में है। तो आशीष जी, मैं फिर से ये बात करूंगा कि ये आपको देखना है कि आपका पर्पस, जैसे आपने जैसे बोला कि मैंने एटीसी के लिए इसमें इन्वेस्ट किया था और अब आपका पर्पस है हाई रिटर्न लेना, तो हाई रिटर्न इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं मार्केट में, मगर जो रिटर्न वापस आएगा, सरेंडर वैल्यू होगी, वो सरेंडर वैल्यू बहुत कम है। आप एक बार पता कीजिए अपनी एलआईसी कंपनी से कि उसमें सरेंडर वैल्यू कितना आ रही है, उसको देख के आपको पता लगेगा कि आपका ये डिसीजन लेना सही है या गलत है।
बिल्कुल, ये एक जवाब नहीं हो सकता आशीष जी, आपको कई सारे फैक्टर्स देखने होंगे। ऑन अ लाइटर नोट एक सवाल मैं लेना चाहूंगी अवतार सिंह का, जिन्होंने पूछा है कि सिर्फ मुझे इतना बता दीजिए कि अदानी कांड के बाद एलआईसी पॉलिसी सरेंडर की जाए या ना की जाए। तो एज एन इंश्योरेंस एक्सपर्ट आप क्या कहना चाहेंगे? एलआईसी को लेकर भी अभी कई सारे बातें जो उठ रहे हैं, एज एन इंश्योरेंस एक्सपर्ट आप क्या बताना चाहेंगे?
तो इंश्योरेंस का एक रेगुलेटरी बॉडी है हिंदुस्तान में जिसे हम आईआरडीए के नाम से जानते हैं, insurance regulatory development authority of India. तो कहीं ना कहीं रेगुलेटरी बहुत स्ट्रांग है। आपने पिछले कुछ सालों में देखा भी होगा कि कुछ कंपनियों के साथ कुछ दिक्कत होती है तो दूसरी कंपनियां उसको टेक ओवर कर लेती हैं, एग्जिस्टिंग पॉलिसीज़ के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। आपने एलआईसी का अगर कोई एंडोमेंट प्लान लिया हुआ है या ULIP लिया हुआ है या टर्म प्लान लिया हुआ है या नॉन एंडोमेंट प्लान लिया हुआ है, किसी भी प्रॉब्लम, किसी भी प्लान में कोई प्रॉब्लम नहीं है इर्रेस्पेक्टिव। इससे एक फ़र्क आ सकता है, सरेंडर करने की तो ज़रूरत नहीं है प्रियंका जी, बट कहीं ना कहीं जो कंपनी बोनस डिक्लेयर करती थी तो उसके प्रॉफिट्स पे कुछ इंपैक्ट आएगा, तो बोनस का रेशियो कम हो जाएगा, तो एंडोमेंट पॉलिसीज में बोनस कम हो सकता है, वेयर एज लॉस किसी का नहीं होगा।
हम्म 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 तो अभी सरेंडर करने का इतना हार्ड डिसीजन जो है अवतार जी अभी मत लीजिएगा, अभी ये डेवलपिंग खबर है और इस पर जो है हम बातचीत करते रहेंगे।
सरेंडर नहीं, हाँ, नहीं, नहीं है।
लेकिन इस बार की सबसे बड़ी खबर जो रही है बजट में वो रही है कि नॉन ULIP पर अगर आप मोटा प्रीमियम देते हैं तो आपको उसकी मैच्योरिटी की राशि पर टैक्स देना होगा। यही चीज हमने देखा था कि बजट 2021 में हुआ था ULIP प्लान के साथ, थोड़ा इसको भी समझा दीजिए। ULIP प्लान में ढाई लाख के प्रीमियम की कैपिंग है।
ULIP प्लान में ढाई लाख के एनुअल प्रीमियम की कैपिंग है, जिसमें एक या एक से ज़्यादा पॉलिसी सारी काउंट होंगी। तो जैसे ही मेरा एनुअल प्रीमियम, चाहे मैंने दो पॉलिसी ले रखी है या एक ले रखी है, दो लाख पचास हज़ार एक रुपया हो जाता है, तो उसकी मैच्योरिटी पे मेरे को long term capital gain tax, जैसे म्यूचुअल फंड्स में लगता है एक साल के बाद जो मिल सकता है वो देना पड़ेगा। वेयर एज अगर मेरी ढाई लाख से कम इंश्योर प्रीमियम है एनुअल, तो मेरे को अंडर सेक्शन टेन टेन डी में मैच्योरिटी टैक्स फ्री है, जो अभी भी पाँच लाख से नीचे में एक अप्रैल के बाद रहेगी।
ओके, तो अभी आप इस पूरे बजट के बाद उसके पर्सपेक्टिव में जब आप इंश्योरेंस को देख रहे हैं तो एज एन इंश्योरेंस एक्सपर्ट आप क्या फील कर रहे हैं कि क्या नॉन ULIP और ULIP प्लान्स और प्योर टर्म प्लान्स, ये तीन कैटेगरी मुझे नजर आ रही है। आप इनके साथ आपको लग रहा है कि इनको देखने का और इनमें निवेश करने का नजरिया अब लोगों का बदलेगा?
तो मैं ये बोलना चाहूँगा, इसमें इम्पैक्ट उन्हीं पे आएगा जो टॉप लाइन बिजनेस में पार्टिसिपेट करते थे, मतलब महंगे प्रीमियम पे।
ओके, यानी महंगे प्रीमियम पे।
जो कम प्रीमियम पहले भी दे रहे थे, अभी भी दे रहे हैं, वो देते रहेंगे, बट हाँ कहीं ना कहीं कंपनीज का फोकस कम प्रीमियम पे और पेनिट्रेशन बढ़ाने के लिए रहेगा, क्योंकि टॉप लाइन में उनका जो लॉस होने वाला है उसको कहीं ना कहीं से दूसरी तरीके से वो कवर करने की कोशिश करेंगे, नंबर ऑफ पॉलिसीज बढ़ाने की, number of life insurance cover बढ़ाने की।
चलिए, तो बीमा की पहुंच बढ़ाने का जो ध्येय है उसकी तरफ बढ़ पाएंगे हम लोग।
बढ़ बिल्कुल सही।
सीमा दहिया जी से हम बात करते हैं और ये मैं आखिरी सवाल ले रही हूँ, इसलिए यूट्यूब में जो लोग लाइव जुड़े हुए हैं अगर आप अपने कुछ सवाल भेजना चाहते हैं तो भेज दीजिए। सीमा जी से हम बातचीत करके इस कॉन्वर्सेशन को क्लोज करने वाले हैं। आ, सीमा जी नमस्ते, मुंबई से आप जुड़ रही हैं, बताइए क्या जानना चाहती हैं आप?
है कि अ, मैं अपने लिए
आपकी आवाज़ बहुत धीमे आ रही है, मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूंगी कि क्या हम इनकी वॉल्यूम को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं प्लीज़?
हेलो।
जी जी सीमा जी, अब मैं आपको क्लियरली सुन पा रही हूँ, पूछिए।
जी अ, मैम मेरा क्वेश्चन है कि मैं अपने लिए एक टर्म प्लान खरीदना चाहती हूँ। मैं वर्किंग प्रोफेशनल हूँ, अनमैरिड हूँ और कोई लोन भी नहीं है मेरे ऊपर, तो मुझे किस तरह का प्लान सेलेक्ट करना चाहिए?
हाँ, okay, thank you so much Seema. और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मुझे लगता है इस तरफ आप सोच रही है अच्छी बात है और बिल्कुल ये राइट टाइम है। अनमैरिड हैं, यंग हैं, लोन नहीं है, आप कहेंगे अभी खरीद लेना अभी term plan?
This is the perfect time to purchase a term plan in your life life cycle, <laughs> I should say.
hmm
So Seema ji, बहुत अच्छा लगा आप ये सोच रही हैं और जल्दी से जल्दी इसको लीजिएगा। उसमें आप मैं आपको दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगा। अभी आप अनमैरिड हैं, आपके ऊपर कोई लोन नहीं है, आप इनिशियल स्टेज पे अपनी अर्निंग पे हैं, आपकी लाइबिलिटीज़ और एक्सपेंसेस भी अभी ज़्यादा नहीं है, तो और एज भी कम है, तो जितना जल्दी लेते हैं हम एज में उतना हमें सस्ता मिलता है, पहली चीज़। साथ के साथ आज की तारीख में टर्म प्लान में लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शंस भी हैं, जिसमें आप पाँच साल, सात साल, दस साल में अपना प्रीमियम दे के अपनी लाइबिलिटी को ख़त्म कर सकती हैं। तो जब तक आपके एक्सपेंसेस स्टार्ट होंगे, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पड़ेंगी लाइफ में, तब तक आपका ये एक पोर्शन ख़त्म हो जाएगा और लाइफ कवर आपका लॉन्ग टर्म तक चलेगा।
हम्म इसमें मेरा एक सवाल ये है कि जब इंसान इस स्टेज में होता है ना कि लोन नहीं है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, तब क्या वो स्टेज पे लेना चाहिए टर्म प्लान? क्योंकि अभी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, तो मैं कैसे असेस करूं कि मुझे कितने टर्म प्लान लेना चाहिए अगर कोई डिपेंडेंट नहीं है मुझ पर तो?
तो प्रियंका जी, जैसे अभी हमने पहले भी डिस्कस किया था, इंश्योरेंस को हम एक पैराशूट की तरह से देखते हैं।
हम्म
फिर वही बात पे दोबारा से गौर करूँ, जब मेरे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएंगी, खर्चे आ जाएंगे, शायद मैं उस टाइम पे नहीं ले पाऊंगा या नहीं मिलेगा। तो इसीलिए हमें उस पैराशूट को पहले ही अपने एयरक्राफ्ट में रखना है कि भगवान ना करे उसकी ज़रूरत पड़े, बट होना बहुत ज़रूरी है।
ओके।
दूसरी चीज़, अभी मेरे पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं है, लाइबिलिटीज़ नहीं है, बट मेरी लाइफ लाइन में मेरे धीरे धीरे मेरी लाइफ एक्सपेंसेस भी बढ़ेंगे, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ेंगी, तो जब तक जब तक वो बढ़ेंगी जब तक मेरा ये वाला खर्चा खत्म हो चुका होगा।
ठीक है, तो नवीन राज जी का मंत्र है जो इस शो को रैप अप करने के लिए मैं यूज करूंगी कि बीमा तब खरीदिए जब आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप कभी प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे कि आपको इसकी कब ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए तब खरीदें जब आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये वो पैराशूट है जो आपको क्रैश लैंडिंग के वक्त बचा सकता है। Thank you so much Naveen ji, आज आपने वक्त निकाला, फिर मुलाकात होगी आपसे।
Thanks Priyanka.
Thank you so much.
Thank you.
और आप लोगों को एक और रिमाइंडर कि आप अपने सवाल हम तक कैसे पहुंचा सकते हैं, तो व्हाट्सएप आप के ज़रिए आप हमारे सवा, अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। Nine three triple one two one eight seven four ये है हमारा व्हाट्सएप नंबर। इसके अलावा आप हमें ईमेल कर सकते हैं, Facebook और Twitter पर जुड़ के अपने सवाल आप हमें भेज सकते हैं। अब यूट्यूब पे जब आपको हमारे शो का टाइम पता हो तो आप लाइव जुड़ के भी अपने सवाल पूछ सकते हैं। बस ये गुजारिश है कि सवाल को डिटेल में लिखिए, जितने अच्छे से आप सवाल पूछेंगे हमारे एक्सपर्ट उस सवाल को उतने अच्छे से समझकर आपको जवाब दे पाएंगे। सवाल के साथ अपना नाम, उम्र, शहर का नाम, मोबाइल नंबर लिखना बिल्कुल ना भूलें। और बता देते हैं कि Money9 सोमवार से लेकर के शुक्रवार लाइव जुड़ता है आपके साथ दो से तीन बजे आपके तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। तो आज मंगलवार हम बी-, बीमा पर बात करते हैं, बुधवार को हम म्यूचुअल फंड पर बात करते हैं, थर्सडे का दिन होता है personal finance के नाम, और फ्राइडे और मंडे हैं स्टॉक बाजार के नाम, यानी स्टॉक से जुड़े स्टॉक स्पेसिफिक जवाब आपको मिलते हैं। तो कई लोग स्टॉक वाले सवाल आज मेरे बीमा वाले शो में भी भेज रहे थे, तो प्लीज़ ध्यान रखें मंडे और फ्राइडे वो दिन है जब आपको स्टॉक से जुड़े हुए अपने सवालों का जवाब मिलता है। Thank you for watching us. जुड़े रहिए Money9 के साथ और मुलाकात होती है जल्द थर्सडे वाले शो में। मैं रहूंगी personal finance पर आपसे बात करूंगी। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।